हे गाइस तो आज मैं आपके साथ करने वाली हूँ एक facial जो कि ये है, मेरे पास जो facial किट है, ये मिनी facial किट है। और मैं बता दूँ ये किस चीज़ के लिए है मतलब कौन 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 इस facial को कर सकते हैं अपने फेस पे। तो इस पर जो लिखा है, इस पर लिखा है dark spot reduce facial kit, यानी कि जिसके फेस पे डार्क स्पॉट है, pigmentation है या पिंपल्स के निशान रह गए हैं, किसी भी चीज़ के अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट हैं तो ये उसको रिड्यूस करेगी, कम करेगी। उस पर लिखा है फेड डार्क स्पॉट, यानी कि आपके फेस पे जितने भी डार्क स्पॉट हैं उनको फेड कर देगी। और ये इम्प्रूव स्किन टेक्सचर, आपका जो स्किन टेक्सचर है उसको भी इम्प्रूव करेगा। और दूसरा लिखा है ट्रीट करेगा आपकी हाई pigmentation को, आपकी हाई pigmentation जो है उसको कम करेगा। तो जितने भी आपके फेस से प्रॉब्लम है उन सबको ये ख़त्म करेगा। ये डर्माडॉक की जो facial किट है, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो, पर्पल डॉट कॉम से मंगा सकते हो, आपको मिल जाएगी। और मैं बता देती हूँ आपको, इसके अंदर आपको फाइव स्टेप मिलेंगे। पहला स्टेप आपका आएगा जो आएगा क्लींजिंग आएगा, और दूसरा स्टेप आएगा आपका स्क्रब, और तीसरा स्टेप आएगा आपका टोनर, और फोर्थ आएगा आपका मसाज क्रीम आएगी, और लास्ट में आएगा आपका पील ऑफ मास्क, ये आपको लास्ट में लगाना है। अगर अगर आपकी स्किन पे pigmentation है या डार्क स्पॉट है तो आप ये वाली facial किट ट्राई कर सकते हो, बहुत अच्छी है। और कैसे कैसे ये facial किया जाता है वो मैं अभी आपको करके दिखाने वाली हूँ, तो आप बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो में एंड तक। तो गाइस यहाँ पे करने वाली हूँ मैं facial स्टार्ट। उसके लिए मैंने लिया है फर्स्ट स्टेप जो कि हमारा है क्लींजिंग करनी हमको। तो ये क्लींजिंग जेल है, इसको आपको निकाल लेना है और पूरे फेस पे आपको अप्लाई करके इसकी करनी है दो मिनट के लिए मसाज। पूरे फेस पे आप मसाज कीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारे फेस पे जितनी भी डस्ट होगी वो सारी साफ़ हो जाएगी, फेस हमारा क्लीन हो जाएगा। तो इसको मसाज करने के बाद आप अपने गीले टिश्यू पेपर से आप इसको वॉश कर लीजिएगा, साफ़ कर लीजिएगा अपने टिश्यू पेपर से, या वॉश भी कर सकते हो। और उसके बाद स्टेप आता है टू, यानी कि हमको यहाँ पे करना है स्क्रब। स्क्रब आपको अपने फेस पे क्रीम, मतलब क्रीम को जो अच्छे से मिक्स करके फिर अपने फेस पे लगाइएगा। और आप वाटर लेके हाथ पे थोड़ा थोड़ा और अपने पूरे फेस पे कम से कम पाँच मिनट आपको मसाज करनी है। इससे क्या होगा, आपके जितनी भी डेड सेल्स है वो सारी निकल जाएगी और अपने फेस पे एक शाइनिंग आपको प्रोवाइड कराएगा। आपके जितने भी डार्क स्पॉट हैं वो धीरे धीरे मतलब लाइट होने स्टार्ट हो जाएंगे। आप जब भी स्क्रब करो, स्क्रब से यही होता है कि हमारी डेड सेल्स निकल जाते हैं, हमारी स्किन जो है वो थोड़ी ग्लो करनी स्टार्ट हो जाती है। ये देखो अभी आपको मेरा फेस दिख रहा होगा। उसके बाद आपको लेनी है स्टीम। स्टीम यहाँ पे मैंने टॉवल से ली। अगर आपके फेस पे ब्लैक हेड्स हैं तो आप स्क्रब से पहले स्टीम लीजिएगा, उससे क्या होगा, जो आपके ब्लैक हेड्स हैं वो थोड़े फूल जाएंगे तो वो स्क्रब से इजी निकल जाएंगे। मेरे फेस से ब्लैक हेड्स नहीं थे तो मैं इसलिए स्टीम लास्ट में मतलब स्क्रब के बाद ले रही हूँ। बस आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप पहले भी स्टीम ले सकते हो, बाद में भी ले सकते हो। तो यहाँ मैंने टॉवल से ले लिए स्टीम, कम से कम चार से पाँच बार आपको लेना है। उसके बाद आपको करनी है अपने फेस पे लगाना है टोनर। इसमें टोनर दिया हुआ है। तो टोनर को क्या करना है, आपको निकालने के बाद पूरे फेस पे आपको टोनर लगा लेना है और उसकी भी बाद में आपको अच्छे से अपने पूरे फेस पे हल्के हल्के हाथ से उसको मसाज देनी है, क्योंकि टोनर स्किन के अंदर जाना चाहिए। तो अच्छे से आप ज़्यादा मतलब हाथ प्रेशर नहीं देना है, बहुत हल्के हाथ से आपको करना है। एक दो मिनट रुकने के बाद फिर इसको अपने टिश्यू पेपर से साफ़ कर देना है जो स्किन के ऊपर रह गया है। तो आपको ये भी दो मिनट के बाद हल्का एक दो मिनट छोड़ देना है, फिर अपना इसको वॉश कर मतलब साफ़ कर लेना है। उसके बाद नंबर आता है फोर, यानी कि मसाज का। तो यहाँ पे मसाज के लिए आप मसाज क्रीम निकाल लीजिए और इसको तो आपको कम से कम पंद्रह मिनट आपको इसकी मसाज करनी ही करनी है। और इसकी जो स्मेल थी, खुशबू थी, बहुत अच्छी थी। और आप जितनी मसाज करोगे उतना ही ग्लो आएगा, उतना ही आपकी फेस शाइनिंग करेगा। क्योंकि मसाज से क्या होता है, हमारा ब्लड सर्कुलेशन जो है वो तेज़ हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो फेस है वो ग्लो करता है। तो आपको क्या करना है, आपको जब भी मसाज करनी है ऊपर की साइड करनी है, कभी फेस पे हम नीचे की तरफ को मसाज नहीं देते हैं, ऊपर करनी है। और आपको मसाज करते रहना है जब तक आपकी क्रीम स्किन के अंदर पेनिट्रेट ना हो जाए, क्योंकि विंटर है, स्किन ड्राई बहुत हो जाती है और पंद्रह मिनट नहीं लगती है, उससे पहले पहले आपकी स्किन में जो है क्रीम एब्जॉर्ब होनी स्टार्ट हो जाती है। और उसके बाद आपको अपने प्रेशर पॉइंट पे प्रेस देना है, मतलब उनको अच्छे से मसाज करके जहाँ जहाँ आपका प्रेशर पॉइंट है वहाँ पे हल्का हल्का प्रेस देना है। उससे क्या होगा, फेस ग्लो करेगा, शाइन करेगा और आपका जो कलर है वो इन्हेंस होगा, आपके जो डार्क स्पॉट है वो भी रिमूव धीरे धीरे कम होंगे। तो क्योंकि इससे क्या होता है, जब ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है तो खुद पे खुद शाइनिंग आती है। अब देखो मेरे फेस पे जो है मतलब करते करते ही इतना ग्लो आ रहा है, क्योंकि मेरे फेस पे भी pigmentation है, तो मैं ये facial मतलब इससे भी पहले एक दो बार यूज़ कर चुकी हूँ, तो मुझे रिजल्ट अच्छा मिला है। और इसके बाद आता है पील ऑफ मास्क। ये आपको क्या करना है, अपना पूरा फेस क्लीन करने के बाद, साफ़ करने के बाद आपको पूरे फेस पे अपना पील ऑफ मास्क लगा लेना है, क्योंकि ये हमारी स्किन को पील करेगा। आप ऊपर से जब इसको बाद में उतारोगे तो आपको खुद ब खुद पता चलेगा कि आपकी स्किन कितनी क्लीन हो गई है। तो स्किन को पूरे फेस पे लगा लेना, आपको ध्यान रखना, आप आँखों के आसपास आप इसको बिल्कुल भी मत लगाइएगा, क्योंकि आँखों में अगर थोड़ा सा भी जाएगा तो आपको दिक्कत होगी। और ये सूख जाता है, दस मिनट पंद्रह मिनट लगती है सूखने में, उसके बाद आपको धीरे धीरे इसको उतार देना है। जल्दबाजी नहीं करनी है, आपको स्किन को प्रेस करते करते इसको उतारना है। और उतारने के बाद आप देखिएगा कितना अच्छा ग्लो आएगा। तो गाइज आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। और मैं इसी तरह की वीडियो लेकर आपसे आगे फिर मिलती हूँ। तो तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी और ये facial बहुत अच्छा करके ज़रूर देखिएगा। Bye bye.